Good morning student, class fourth, Adarsh Shiksha Niketan high school, Ballabhgarh. बच्चों, मैंने आपको फर्स्ट ए और बी पुराने वीडियोस में करा दी है। आज मैं आपको फर्स्ट सी एक्सरसाइज करवाऊंगी, जिसमें आपका टॉपिक है सक्सेसर और predecessor. तो सक्सेसर क्या होता है? सक्सेसर होता है किसी भी डिजिट में वन प्लस कर देना, वो उसका सक्सेसर हो जाएगा। और उसी तरह से predecessor क्या होता है? किसी भी डिजिट में वन माइनस कर देना, वो उसका predecessor हो जाएगा। जैसे nine eight one one eight में वन प्लस कर दिया nine eight one one nine, ये इसका क्या हो गया? सक्सेसर। और उसी तरह से इसमें से वन माइनस कर दिया तो ये इस डिजिट का क्या हो गया? predecessor. तो सक्सेसर वाले सम में आपको वन प्लस करना है और predecessor वाले सम में आपको वन माइनस करना है। तो ये आपके सम एक्सरसाइज में आएंगे, ये आपको करने हैं। और सम आएंगे आपको स्किप काउंटिंग के। स्किप काउंटिंग क्या होता है? काउंटिंग को स्किप कर करके लिखना। जैसे count, skip counting by three, तो थ्री में क्या करना है, यदि जैसे आपको दिया है four two five three one two, four two five four three, इसके बीच की काउंटिंग बाय थ्री हमें स्किप काउंटिंग लिखनी है। तो सारे बीच के हमें नंबर लिखने हैं काउंटिंग बाय थ्री। तो four two five three one, तो काउंटिंग बाय थ्री है तो four two five three one two three four, next counting क्या हो गई? फोर। नेक्स्ट उससे अगली हो गई थर्टी सेवन, उससे अगली हो गई फोर्टी। तो ये तीन डिजिट इन इनके बीच की स्किप काउंटिंग हो गई, काउंटिंग बाय थ्री। हमें थ्री काउंट काउंट करके आगे की डिजिट लिखते हुए जाना है, ठीक है, जब तक यहां तक ना पहुंच जाए, ठीक है। उसी तरह से यदि लिखा जाए काउंटिंग बाय फाइव, तो हमें फाइव का अंतर कर करके आगे की काउंटिंग लिखते हुए जाना है। जैसे कि one three five three one two one three five five one. अब इसमें है counting by five. तो काउंटिंग बाय फाइव क्या है? Thirteen thousand five hundred thirty one में फाइव प्लस कर दूं तो thirteen thousand five hundred thirty six हो गया। उससे नेक्स्ट क्या हो गया? Thirteen thousand five hundred forty one, then thirteen thousand five hundred forty six, और उससे नेक्स्ट क्या हो गया? Thirteen thousand five hundred fifty one. तो ये, ये तीन डिजिट क्या हो गई, इसके बीच की स्किप काउंटिंग हो गई, काउंटिंग बाय फाइव, ठीक है। उसी तरह से काउंटिंग बाय टेन करना है आपको, टेन टेन का वो लेके गैप वो आपको लिखनी है, जैसे भी आपको बोला जाए वैसे लिखनी है, ठीक है। तो फर्स्ट सी आपको सॉल्व करनी है। मैं आपको इसकी पिक भेजूंगी, आपको पूरी एक्सरसाइज नोटबुक में करनी है, ठीक है।